गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स टुडे लेसन नम्म थ्री एकसाज पार्ट ए ट्रू जेंटलमेंट ट्राइस टू मेक अधर्स चीरफूल यानि दूसरों को परसंद करते हैं ए जेंटलमेंट ए ट्रू जेंटलमेंट सब्मिट स्टू पेन यानि कि कभी भी अपने जो दर्ग होते हैं वो किसी को नहीं बताते हैं नेक्स्ट ए ए अन एजूकेटड माइंड बिहाइब्स लाइक के ब्लंट टूल यानि एक मुथरे होजार की तरह काम करता है ए जेंटलमेंट यानि कि एक जो सज्जन ब्यक्ति होता है रिस्पेक्ट और रिलिजियस एक्वल्टी यानि सभी धर्मों का एक समान क्या करते हैं समान करते हैं जो किसी भी धर्म का ब्यक्ति हो कि इन एन ओपेनिन आफ जेंटलमाइन यानि एक जेंटलमाइन यानि सजन ब्यक्ति के विचार में क्या होता देखिए वन हो गिप्स बोस्टली टू गिवर गाड एलाइन इच गिवर जैनि कि भगवान एक मातल देने वाला है येस नेक्स्ट मैचिंग लिस्ट सर्विस आफ दा सफ्रिंग्स यानि जो परेशान है उसकी सर्विस यानि कि सेवा करना कि किसके समान माना आता है हुमेंटी इस दा सर्विस आफ गाड ही इज एवर प्रेपेड वह हमेशा तयार रहता है तो हेल दा नीड यानि आवस्सक्ता जिसको होती जरूरत मंद की हमेशा मदद करने के लिए तयार रहता है यानि एक जो सच्चा जो कभी भी व्यक्तियों में एक बूसरे में बेदवाब नहीं करेगा यानि मैंसा क्या जानते हैं ताकत जानते हैं और कमजोरी जानते हैं यानि जो कोई गलत सब्सक्राइब करने वाले होते हैं उनके प्रिक्या होता है यानि उन पर वह बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं प्रू फाल्स एट्रू जेंटलमैन इज नेवर हेल्फुल तो अदर्स इज एवर यानि की जो एक सज्जन सज्जन विक्ति होता क्या हमेशा दोसरों के लिए मददगार नहीं होता गलत मददगार होता क्या होगा है जैमेशा दोसरे हो का संबान करता है जैन में इस एफ्रेड आफ डेट यानि छी आी दरते हैं अई नहीं डगते हैं, इज़े फ्रेडा फाल्स होगा, इसमें क्या कहरा है डगते हैं, यह जो होते हैं, मौस से नहीं डगते हैं, जो इस से ओड यानि जो गाली गिलोज देने वाले लोग होते हैं मूर्क लोग होते हैं उनके प्रतिवी दयावान होता है इट इस तो नेक्स्ट में आपको जो मिलेगा नेक्स्ट इक्सरसाइज थैंक्यू